तो एक जॉब के इंटरव्यू के लिए तो अभी हम जा रहे हैं और ये सेकंड जॉब के इंटरव्यू के लिए भाई उन्हें ईमेल कर रहे हैं, तो जिस भी रिस्पेक्टिव पर्सन को ईमेल करनी है, तो मतलब एक इंटरव्यू तो अभी है, दूसरा इंटरव्यू सेटअप कर रहे हैं। तो मतलब जितने ज़्यादा इंटरव्यूज़ हो सकते हैं उतने ज़्यादा देने चाहिए, पता नहीं कहाँ पर कौन सी अपॉर्चुनिटी मिल जाए। तो वही अभी आनंद ब्रो कर रहे हैं यहाँ पे, पूरा लगे हैं तेज़ी से, कर दो कर दो खिंच के जट्टा। हाँ जी दिल पर दोस्तों, सीन कुछ ऐसा कि आज की वीडियो में हम इंटरव्यू के लिए जाएंगे, मेरे लिए नहीं आनंद भाई के लिए, क्योंकि उनको जॉब चाहिए। और आनंद भाई कौन है, मतलब कि जब मैं इस न्यू हाउस में शिफ्ट हुआ तो जैसे कि आपको पता है कि इस हाउस में बहुत सारे रूम्स हैं पिछले हाउस की तरह, तो आनंद भाई भी यहाँ पर एक रूम में रह रहे हैं और उनको कनाडा में आया ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। और ये वीडियो और ये व्लॉग मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि जब मैं कनाडा में आया था तो मैं व्लॉगिंग नहीं करता, तो मैं आपके साथ सारे एक्सपीरियंसेस शेयर नहीं कर सका जब मेरे को फर्स्ट जॉब मिली, क्या मिली, कैसे मिला। तो उसके मतलब इनके थ्रू मैं वो सारा एक्सपीरियंस आपको देना चाहता हूँ। प्लस काफ़ी बच्चे अब आने वाले हैं तो pandemic के टाइम जॉब का क्या सिनेरियो वो भी पता लग जाएगा। और आने वाली वीडियोस में मैं सब बताऊंगा कि कौन से कॉलेज में है, क्या क्या कोर्स कर रहे हैं, कहाँ पढ़ रहे हैं, मतलब हर चीज़ पता लग जाएगी। बट फिलहाल की वीडियो में हम सिर्फ जॉब ढूंढने के लिए जाएंगे। तो चलो चलें। मैंने कहा भाई का हम ही लिख देते हैं इंटरव्यू के लिए जो भी इन्होंने लिखना है, और मैं इनके मैनेजर को मेल कर रहा हूँ कि इनका इंटरव्यू करवाओ जल्दी से, तो भाई को जॉब दिलवानी है जल्दी से जल्दी। क्या कहते हो आनंद भाई, डर रहे हो?
यस।
<laughs> डराना नहीं है। क्या लगता है हो जाएगा आपका इंटरव्यू? हो जाएगा, मिल जाएगी जॉब?
पता नहीं, देखते हैं, सब ऊपर वाले का then.
हम आखिरी स्टेशन पे पहुंच गए हैं और यहाँ से अब आगे फाइव सिक्स मिनट्स की वॉक है, तो फिर वो वॉक कर कर हम इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं। तो मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ, बल्कि मेरा तो इंटरव्यू है भी नहीं, मैं इसलिए एक्साइटेड हूँ क्योंकि मुझे नॉस्टैल्जिया वाली फीलिंग आ रही है कि मैं भी जब शुरू शुरू में आया था तब यही सब कुछ हुआ था, तो देख के बहुत एक्साइटेड हूँ। चलो भाई, ऑल the best. तो आनंद भाई गए हैं अभी अंदर इंटरव्यू देने के लिए। ये जो मेरे पीछे आपको दिख रहा है हाई फाइव चिकन, यहाँ पर इनका आज इंटरव्यू है। और थोड़ा शोर आ रहा होगा ट्रैफिक का, एक से, एक सेकेंड। तो अभी मैं मार्केट के पीछे आ गया हूँ और यहाँ पर जो अभी मैंने आपको शॉप दिखाई थी तो वहाँ पर अभी आनंद ब्रो का इंटरव्यू चल रहा है। तो it's like it's like he is looking for a job from quite a while और उन्होंने कल ही रेज्यूमेस डिस्ट्रीब्यूट करे। आज तो एक इंटरव्यू मिल गया इनको, तो अभी देखते हैं क्या सीन चल रहा है, क्योंकि pandemic के बीच में वैसे part time jobs मिलनी मेरे को लगा था ईजी है, बट अभी इतनी ईजी नहीं हो रही, थोड़ी डिफिकल्टी सबको फेस करनी पड़ रही है, पार्ट टाइम हो फुल टाइम हो जो मर्जी जॉब्स हो, but never lose the hope. अभी वो इंटरव्यू देने गए हैं तो देखते हैं क्या होता है। आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया, क्या सीन है <laughs> यार, थोड़ा ना पोपट सा हो गया है, मतलब क्या कहूँ, मेरे साथ हुआ है इनके साथ हुआ है। <laughs> ये आनंद आपको खुद ही बता दे कि क्या हुआ है।
कुछ नहीं, एक्चुअली मैं गया वहाँ पे तो तो उधर के जो मैनेजर थे उन्होंने यही कहा कि आ, उनकी जो सीनियर है तो उनके साथ ही उनका अप्रूवल के बाद ही किसी को हायर कर सकते हैं। तो उन्होंने मुझे वापस कल आने बोला है। आ, मतलब उन्होंने कल आने नहीं बोला, उन्होंने बोला कि हम फ़ोन करेंगे और मोस्टली आज या कल में अपॉइंटमेंट सेट कर देंगे।
तो अभी ये सैड है भाई थोड़ा हमारा, अभी कोने में बैठ के रोएगा बहुत ज़्यादा।
हाँ, अभी रोऊंगा मैं यथार्थ के साथ।
अभी <laughs> मैं तो नहीं रो रहा।
आज इसी इसी रीज़न से यथार्थ मुझे चिकन खिलाने वाला है, तो इसके लिए अभी थोड़ा मूड अच्छा हो गया है। देखो यथार्थ हंस रहा है, यथार्थ जब भी हंस रहा है उसका मतलब ये कि चिकन फिक्स है।
ठीक है,
देखो देखो अभी भी हंस रहा है, कंट्रोल करने की कोशिश किया उसने बट हो नहीं रहा है।
हाँ तो तो
अगर कंटिन्यूस हंसेगा तो दो तीन पीस भी मिल सकता है।
दो तीन पीस, दो एक पीस में क्या होता है वैसे भी किसी का। ये देखो भाई ऐसा होता है, मतलब पूरा सिस्टम ना, मतलब अब देखो किसी को बुलाया भी से इंटरव्यू के लिए, उसका इंटरव्यू लिया भी नहीं, तो मतलब जितनी मोराल्स अप होती हैं वो सारी इतने एक एक सेकंड में जो आपने खुद को बिल्ड करा होता है ना कि चलो सब कुछ ठीक हो जाएगा, जॉब मिल जाएगी, pandemic का टाइम है, एकदम से फर्र करके सब नीचे गिर जाता है। और क्योंकि इतना कुछ सोचा होता है, क्योंकि एक चीज़ के अराउंड ही हर चीज़ रिवॉल्व कर रही होती है कि जॉब मिलेगी, फिर ये होगा, फिर वो होगा, फिर ये, फिर ये, मतलब क्या कर सकते हैं। मतलब मुझे खुद को इतना बुरा लग रहा है तो जिस पर बीती है उसको तो बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा होगा। बट यही चीज़ है कि हिम्मत नहीं हारनी, अभी जो कुछ नहीं हो सकता, क्या पता मिल भी जाए, बट अभी जिस चीज़ के लिए आए थे वो हुआ नहीं। तो <laughs> एक्सप्रेशन देखना, इतनी सीरियस बात में क्या एक्सप्रेशन दे रहा है भाई यहाँ पे खड़ा हूँ, बट
चलता है यार, चलती का नाम है ज़िंदगी, ज़िंदगी का ज़िंदगी का नाम है गाड़ी।
कुछ भी मत बोलो तो कुछ नहीं।
<laughs> चलता है यार, कभी ना कभी तो मिल ही जाएगा। आज कल परसों चल तीन चार महीने पाँच छः चलो एक साल में तो मिल ही जाएगा ना।
एक, एक साल वेट कौन कर सकता है भाई। हाँ जी दिलबर, तो सीन कुछ ऐसा है कि जैसे कि आप लोग को पता है कि अभी हम कुछ दिन पहले आनंद भाई के इंटरव्यू के लिए गए थे उनकी जॉब लोकेशन। उस दिन तो उनका इंटरव्यू नहीं हो पाया, बट कुछ दिनों बाद, मतलब ये व्लॉग मैं काफ़ी दिनों के बाद स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि आगे मैं उनके साथ नहीं जा पाया था जब वो फिर से इंटरव्यूज़ के लिए गए थे। उन्होंने तीन चार जगह पर और इंटरव्यूज़ दिए, और कैसा उनका एक्सपीरियंस है इंटरव्यू का, और क्या उनसे क्वेश्चन पूछे ड्यूरिंग pandemic, और क्या उन्हें जॉब मिली या नहीं मिली, वो सब हम अभी बात करेंगे उस चीज़ के बारे में, क्योंकि आनंद राज मेरे साथ हैं। हाँ, आज हमें टाइम मिला है, हम खुलकर इस चीज़ पे बात करेंगे, सारे क्वेश्चन सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो बस चलो फिर चलें। और एक गार्डन है घर के पास, वहीं पर आए हुए हैं तो। और ये आनंद भाई बैठे हुए देखो, कॉफ़ी पिए जा रहे हैं, जैसे बुजुर्ग नहीं बैठे होते वहाँ पर गार्डन में, बस वही हाल है इनका भी। हाँ जी क्या सीन है?
अरे <laughs>
<laughs> काटो भी काटो, पचास रुपये काटो ओवर एक्टिंग। <laughs> तो हम सबसे पहले आपको ये बताने वाले कि कितनी जगह पर आनंद भाई ने इंटरव्यूज़ दिए हैं और किस किस जगह से उनको ऑफ़र आ गई। एक दिन ऐसा था जहाँ से ना जॉब्स मिल पा रही थी ना ऑफर्स मिल पा रहे थे ऑब्वियसली, बट अब वो होता है ना कि किस्मत बदलते हुए देर नहीं लगती अगर हिम्मत नहीं हारते, तो वही सेम चीज़ इनके साथ हुई है कि इतने टाइम से ढूंढ रहे थे, अब चार पांच जगह से ऑफर्स आई हुई हैं, अब इनको चूज़ करना है। इंटरव्यूज़ के लिए भी बहुत जगह बोला, मतलब सब यही बताएंगे, मैं तो क्या ही बोलूँगा। हाँ जी बताओ, तो आपको किस किस जगह पर इंटरव्यू आपने दिया है अभी तक?
तो आ, मैंने हाई फाइव चिकन में दिया था।
थोड़ा ऊंचा बोलो।
ओह सॉरी, मैं <laughs> तो मैंने हाई फाइव चिकन जो रेस्टोरेंट है के एफ सी जैसा यहाँ पे चेन है, तो वहाँ पे वहाँ पर दिया था। वेंडी से मुझे कॉल आया और एक कंपनी है चिट चैट्स बोल के, उनका भी मेरे फील्ड रिलेटेड ही था। तो और एक जगह पे, हाँ लगभग चार जगह।
तो आप मेरे को ये बताओ, जैसे हाई फाइव का उस दिन मैं आपके साथ गया था और जब आप फिर से गए थे इंटरव्यू के लिए, तो आपसे क्या क्या क्वेश्चंस पूछे, लाइक pandemic के टाइम पर, pandemic के टाइम पर सिनेरियो क्या था अंदर रेस्टोरेंट के?
Uh, देखो आ, ये चीज़ कैसा है कि मुझे हॉनेस्टली लग रहा था कि उन लोग शायद कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे mainly interview related, but honestly speaking to be very candid with you guys, मुझको ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चन कुछ पूछे नहीं, because उन्होंने मुझसे ऐसा बात किया जैसे कि हाँ हाँ उन्होंने मुझसे uh, ऐसा बात किया कि they want to hire me, but of course उन्होंने फिर बाद में मेरे स्किल्स को लेके भी किया और उन्होंने पूछा कि मेरा एक्सपीरियंस वगैरह क्या है।
ऊंची बोलो थोड़ी, ऊंची बोलो, ऊंची।
बाद में उसके अलावा जो टेक्निकल क्वेश्चंस होती है, जैसे कि बहुत सारे कंपनी में पूछते हैं कि what are your strengths and weaknesses या फिर जो भी है, like what have you done, वैसे कुछ ज़्यादा पूछा नहीं उन्होंने। बस मेरे रेज्यूमे देखे और उन्होंने उनके जॉब के बारे में, जो ओपनिंग के बारे में उन्होंने बात करना चालू किया।
तो जो दूसरी जगह इंटरव्यू दिया था वहाँ पे कैसे क्वेश्चंस थे जहाँ पर आपसे टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे गए हो?
यस हाँ, तो मैंने हाँ तो वो वहाँ पर तो काफ़ी उन्होंने अच्छे क्वेश्चंस पूछे, जैसे कि हाँ, तो वो कंपनी का नाम था चिट चैट्स, और मैं आ, मैं इंडिया में भी, मुंबई में भी वर्क किया हूँ, दुबई में भी वर्क किया हूँ, तो मेरा डोमेन जो है it has always been customer service.
और वो दूसरी कंपनी कौन सी थी?
तो उन्होंने कस्टमर सर्विस रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे कि what have you done और पास्ट एक्सपीरियंसेस के बारे में बताओ जहाँ पे आपने काफ़ी कोई सिनेरियो में एक्सेल किया है। और मेन टेक्निकल क्वेश्चन लोग ये पूछते हैं कि what are your strengths and weaknesses and if you have a weakness how are you handling it. तो ये क्वेश्चंस काफ़ी कॉमन है, आप गूगल पे भी देखोगे तो मिल ही जाओगे।
हाँ, और मतलब इन सब का आंसर सब सबसे आपको क्या लगता है कि हर चीज़ का आंसर कैसे, जैसे यहाँ पर मेरे जैसे बहुत सारे व्यूअर्स हैं वो ट्वेल्थ के बाद आएंगे या फिर मेरी तरह आएंगे ग्रेजुएशन के बाद, तो ऑब्वियसली इंडिया में हम ना काम करते हैं साथ में ना पढ़ाई करते हैं, मतलब सिर्फ एक ही चीज़ पे फोकस करते हैं, जैसे पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे हैं, काम बहुत कम लोग करते हैं साथ में।
हम्म हम्म हम्म
तो उनको कैसे, मतलब इस चीज़ का ट्रिक क्या है कि मतलब उन्हें कैसे आंसर देना चाहिए जब वो जैसे, और ड्यूरिंग this time जबकि जॉब्स की इतनी स्कार्सिटी चल रही है और उस टाइम पर अगर हायर होना और इंटरव्यू तक आप पहुँच गए हो, तो ये होता है ना कि बस ये आप जॉब लेकर ही निकलो, चाहे चाहे no matter what by hook or crook job लेके ही निकलो।
हम्म हम्म
तो आप क्या बोलोगे, मतलब कैसे आंसर देना चाहिए उनको?
Sure sure actually it's a very good question, because अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो डेफिनेटली uh, आपको uh, या फिर किसी को भी लगता होगा कि मैं किस चीज़ के बारे में बात करूँ, बट uh, मैं पर्सनली क्या सजेस्ट करूँगा, जस्ट स्टे पॉजिटिव। आप जितना पॉजिटिव रहोगे उतना अच्छा है, और एकदम uh, अच्छे एटीट्यूड के साथ उनसे बात करो और कंपनी के बारे में पढ़ो, because बहुत लोग कंपनी के बारे में पूछते हैं और मैंने पर्सनली ऐसा मैं बहुत लोगों को जानता हूँ जो लोगों को कंपनी के बारे में पता नहीं होता है। और दूसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप वो जो स्किल्स आप देखते हो, फॉर एग्जांपल एक एक्स वाई जी रोल के लिए आप देखते हो कि अच्छा ये वाला स्किल है, ए स्किल है, बी स्किल है, सी स्किल है, तो आप इस तरीके से स्मार्टली आंसर करो कि वो सारे स्किल्स आपने एजुकेशन में ग्रास्प कर लिए है। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो उससे क्या एम्प्लॉयर को पता चलता है कि हाँ इस बंदे को जॉब के बारे में पता है, of course he is looking for a job, he might be desperate or not, but at the end of the day उसको पता है कि उसको क्या चाहिए। तो ये सारी चीज़ थोड़ा ध्यान देना है, मेनली पॉजिटिव रहना और कुछ नहीं।
हाँ, तो ये सब चीज़ें हैं जिन चीज़ों के बारे में आपको ध्यान रखना है, चाहे pandemic हो चाहे pandemic ना हो। कल को इंशाल्लाह pandemic finish हो जाएगा बहुत जल्दी और उसके बाद सबको मतलब ज़्यादा ओपनिंग्स होंगी, सब कुछ होगा, जॉब ज़्यादा मिलेंगी।
डेफिनेटली,
बट अभी फ़िलहाल के लिए जब इतना ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो थोड़ा पॉजिटिव रहना पड़ेगा। और ये चीज़ मुझे खुद को भी कहनी है कि मतलब मतलब हिम्मत रखो यार, टाइम लग सकता है एक दो महीने। मेरे पास लाइव एग्जाम्पल है, मैं ये नहीं कह सकता आपको कि आते ही जॉब मिलेगी। इनको भी दो तीन महीने लग गए ढूंढने में और इतना टाइम लग सकता है इस टाइम पर स्पेशली।
राइट राइट। और एक चीज़ और एक चीज़ मुझे बोलना है, तो शायद से ये काफ़ी हैंडी इन्फॉर्मेशन होगा, इसके लिए मैं पर्सनली शेयर कर रहा हूँ।
हाँ
स्टार्टिंग में जब मैं आया था तो मैं I was not applying for all kinds of jobs, और स्पेशली जो ऐसे जॉब्स है जहाँ पे स्टूडेंट्स लोग ज़्यादा आपको फेमिलियरिटी दिखेंगे कि जैसे कि यहाँ पे आप like when you speak to your friends आपको पता चलेगा कि हाँ like I have a friend in Canada, doesn't matter where he is in Canada, McDonald's के लिए वर्क कर रहा है, कोई फास्ट फूड चेन के लिए वर्क कर रहा है। सो मेरा एक्सपीरियंस ये है कि मैं स्टार्टिंग में वो जॉब्स के लिए अप्लाई नहीं कर रहा था। Now specially for those viewers जो लोग ट्वेल्थ के बाद आया है, तुम लोग स्पेसिफिकली वही जॉब्स टारगेट करना, because उसमें उन लोग ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं देखते हैं। और वो कैसा है कि फास्ट पेस एनवायरनमेंट है कि वहाँ पे काफ़ी लोग छोड़ के भी जाते हैं, तो वहाँ पे अपॉर्चुनिटी आपको डेफिनेटली मिलेगी। The only reason I am talking about this is because मैंने लास्ट वीक अप्लाई किया था वेंडीज और हाई फाइव चिकन जो फास्ट फूड चेन है, और मेरे को इमीडिएटली रिवर्ट भी आया। तो स्पेशली उन लोगों के लिए आप लोग स्टार्टिंग में ऐसे जगह पे अप्लाई करो, बाद में अगर आपको ऑफकोर्स एक्सपीरियंस है साइमल्टेनियसली अप्लाई करते रहो। जैसे कि मुझे ऑलमोस्ट मेरा मेरा जो फील्ड रिलेटेड है जॉब, मुझे वन मंथ लगा मिलने के लिए। तो हाँ, तो ये जिस ये चीज़ कहना था मुझे और कुछ नहीं।
हाँ तो बस अब इन चीज़ों का ध्यान रखो, हिम्मत मत हारना, और चाहे pandemic हो ना हो जॉब सबको मिल जाएंगी, थोड़ा टाइम लग सकता है, बट वो तो नॉर्मल टाइम में भी लग सकता है, ज़रूरी नहीं कि वो तो आपने बहुत सुना होगा कि कनाडा आके जॉब मिलने में टाइम लग सकता है।
करेक्ट,
तो ये सीन है। बाकी अगर आपको लग रहा है कि मैं ऐसे सड़कर मुंह बना करके बोल रहा हूँ तो वो इसलिए क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थका हुआ हूँ, बट मुझे एक चीज़ कंप्लीट करनी थी <laughs> इसलिए मैं अभी मैंने कैमरा उठाया, सब बात वगैरह कर ली। तो thank you so much for watching this vlog, hopefully it it gives you a lot of information and we'll end it on a very positive note. Boy from India trying to make a place in your heart. और हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए take care, stay safe, bye bye, take care.
Bye bye.